इस वीडियो में करेंगे Indian Navy Agniveer MR के लिए जियोग्राफी भूगोल से रिलेटेड टॉप 25 क्वेश्चन। काफ़ी सारी वीडियोस करवा दी हैं, डिस्क्रिप्शन पे Playlist का लिंक दे दूंगा तो सभी लोग देख लेना। टारगेट दे रहा हूँ आपको 25 में से आपको जो क्वेश्चन सही करने हैं 20 प्लस सही करने हैं। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे भी होंगे जो अभी नए नए होंगे, नई तैयारी कर रहे होंगे, चैनल पे भी नए आए होंगे, तो उनको जो टारगेट मैं दे रहा हूँ सिर्फ 15 प्लस का दे रहा हूँ, ठीक है। डिस्क्रिप्शन पे जाएंगे तो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, तो टेलीग्राम सभी लोग ज्वाइन कर लेना। चलिए हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हर एक क्वेश्चन का आपको जवाब देना है, बाकी वीडियो कैसी लगी वो भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, काली मिट्टी किस फसल की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी होता है? कौन सी काली मिट्टी? गेहूं, जूट, चावल, कपास। तो काली मिट्टी जो होती है वो कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी होती है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आप इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक खरीफ फसल है। इनमें से कौन सी एक खरीफ फसल है? जौ, गेहूं, चावल, चना। तो जो चावल है ये आपकी एक खरीफ फसल है, तो ऑप्शन नंबर सी जिसने भी सिलेक्ट किया है उनका क्वेश्चन ये राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्नलिखित में से कौन सूर्य का ग्रह नहीं है? बुध, शुक्र, चंद्रमा, नेपच्यून। तो जो चंद्रमा है ये आपका एक पृथ्वी का उपग्रह है, तो सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह आपको बताना है। नाम है टाइटन, लापेटस, टेलेस्टो या फिर Atlas. Right answer option number A हो जाएगा। शनि ग्रह का सबसे बड़ा जो उपग्रह है उसका नाम है टाइटन। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? तो जो सूर्य के सबसे नज़दीक होता है वही सबसे कम समय में चक्कर लगाएगा। पृथ्वी, शुक्र, बुध और मंगल। तो सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? बुध। तो ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, बुध।
देखिए, अग्निवीर SSR और MR की तैयारी को और बेहतर करने के लिए चक्षु प्रकाशन की एक बुक मैं आपको बता रहा हूँ। अग्निवीर MR के लिए है और SSR के लिए भी है। इसमें आपके 40 complete full length solve practice sets हैं। मैं आपको उस तरीके के क्वेश्चन भी दिखा देता हूँ। ये देख लीजिए, पूरे कंप्लीट 40 टेस्ट आपको मिलेंगे। इस तरीके का आपका पेपर रहेगा, पूरा फुल लेंथ पेपर आपको मिलेगा और नीचे इसके जो सॉल्यूशन है वो भी दिए हैं। तो इसकी लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे, AMAZON और FLIPKART की लिंक, आप उसके थ्रू आप ऑर्डर कर लेना, आपके घर पे आ जाएगा। या फिर आप नियर बाई अपने किसी भी बुक स्टोर पे जाइए और वहाँ पे कहिए जाके कि चक्षु प्रकाशन की अग्निवीर SSR की चाहिए तो SSR की, और Agniveer MR की चाहिए तो MR की, ये बुक आप ले लीजिएगा, ठीक है।
सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, हीराकुंड परियोजना किस राज्य में स्थित है? Jharkhand, Madhya Pradesh, Odisha, Chhattisgarh. Right answer option number C होगा। हीराकुंड परियोजना ये आपका ओडिशा में स्थित है। सी इस क्वेश्चन का right answer. Seventh number question देखिए, क्वेश्चन है विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला रॉकीज, आल्प्स, एंडीज, हिमालय। तो एंडीज पर्वतमाला जो है ये आपकी विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है। तो सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। एट्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, घना पक्षी अभ्यारण्य निम्न में से किस राज्य में स्थित है? राजस्थान, मणिपुर, असम या फिर केरल। तो ये स्थित है आपका राजस्थान में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखें, फूलों की घाटी स्थित है Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Kerala. Right answer option number C होगा। फूलों की घाटी स्थित है कहाँ? Uttarakhand, C number. Tenth number question, Khetri किसके लिए प्रसिद्ध है? खेतड़ी सोना, उर्वरक, तांबा, एल्यूमिनियम। राइट आंसर इसका सी नंबर हो जाएगा। खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबा के लिए। एलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, लोकटक शक्ति परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में? केरल, मणिपुर, मेघालय, बंगाल। तो राइट आंसर इसका मणिपुर हो जाएगा, B number. Twelfth number question है, किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? भारत का प्रवेश द्वार कांडला, मुंबई, कोच्चि या फिर कोलकाता। तो ये कहा जाता है मुंबई को। क्या कहा जाता है? भारत का प्रवेश द्वार, B number. Thirteenth number question, Amarkantak में कौन सी नदी का उद्गम होता है? कौन सी नदी? दामोदर, ताप्ती, नर्मदा या फिर महानदी। तो अमरकंटक में कौन सी नदी का उद्गम होता है? नर्मदा नदी का, C number right answer. Fourteenth number question है, भारत की सिलिकॉन घाटी कही जाती है, किसे कहा जाता है भारत की सिलिकॉन घाटी? चेन्नई, हैदराबाद, मुंबई, बेंगलोर। तो right answer option number D, Bangalore को कहा जाता है सिलिकॉन घाटी भारत की। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर है।
फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन है, किस देश को सफ़ेद हाथियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? लाओस, म्यांमार, कीनिया या फिर थाईलैंड। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा, थाईलैंड को जाना जाता है सफ़ेद हाथियों की भूमि के नाम से। सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन, जनसंख्या का सर्वाधिक भार कहाँ पाया जाता है? अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप या फिर एशिया महाद्वीप। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? एशिया महाद्वीप, option number D. Seventeenth number question, question है सुनामी किस भाषा का शब्द है? जर्मन का, चीनी का, जापानी का, पुर्तगाली का। तो ये जो शब्द है किस भाषा का है? जापानी भाषा का है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। एटीन्थ नंबर क्वेश्चन, विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या, टोटल कितने महाद्वीप हैं? पाँच, सात, आठ, बारह। तो टोटल सात महाद्वीप हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन्थ नंबर, वह अक्षांश रेखा जिस पर सदैव दिन व रात की जो अवधि है वो समान रहती है। भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा, हिंज रेखा। तो वो कौन सी रेखा है? वो है आपकी भूमध्य रेखा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है? बाईस मार्च को, बाईस दिसंबर को, बाईस सितंबर को, बाईस जून को। तो दक्षिणी गोलार्ध में बाईस दिसंबर को सबसे बड़ा दिन होता है। तो ऑप्शन नंबर जो, जो बी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। Next question twenty one number question, सबसे अधिक चमकने वाला ग्रह? मंगल, बुध, पृथ्वी और शुक्र। तो सबसे जो चमकीला ग्रह है कौन सा है? वो है वीनस, शुक्र। ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का right answer. Twenty two number question, Paris शहर किस नदी के तट पर स्थित है? सतलज, डेन्यूब, सीन, टाइबर।
तो पेरिस शहर आपका सीन नदी के तट पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। Twenty three number question, Gobi मरुस्थल किस देश में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मंगोलिया में, ऑस्ट्रेलिया में, भारत में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जो गोबी मरुस्थल हैं ये आपके कहाँ स्थित हैं? मंगोलिया में। ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? सबसे बड़ा द्वीप Madagascar, Borneo, Greenland, New Guinea. तो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? वो है ग्रीनलैंड। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा, थार, कालाहारी या फिर गोबी। इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, चलो मैं बता देता हूँ। संसार का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है वो कौन सा है? सहारा मरुस्थल। ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ये थे 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जियोग्राफी से रिलेटेड। ये वीडियो सिर्फ एमआर वालों के लिए है, इसीलिए जो क्वेश्चंस लेवल है वो एमआर वालों के लिए है। SSR में थोड़ा हाई लेवल का पूछा जाता है, इसलिए आप देख रहे होगे टाइटल, थंबनेल सब कुछ एमआर के लिए ही है। तो 25 में से कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए ईमानदारी से। कोई बात नहीं, आपने 10 बनाए, 15 बनाए, 20 बनाए, आप लिखा करिए कमेंट बॉक्स में। सबके मैं जवाब देता हूँ, मतलब सबको लाइक कर देता हूँ जितने भी लोग कमेंट करते हैं। बाकी ये वीडियो कैसी लगी वो आप कमेंट करके बताइए। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो सच में यार कमेंट किया करिए। और डिस्क्रिप्शन पे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, सभी लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। बाकी मिलते हैं इस वीडियो में, बाय।